ओ, स्वागत है सबका हमारे चैनल में जिसका नाम है dr tech vlogger. तो हम हेल्थ मेडिकल सेंटर में पिछले वीडियो में हम बात किए थे मसल पार्ट टेन के बारे में। अगर आप लोग नहीं देखे हो तो आई बटन में क्लिक करिए और जाके देख लीजिए। तो आज मसल पार्ट इलेवन में हम बात करेंगे पैर के मसल में, मतलब ये जो हमारा पैर होते हैं, ये पैर में क्या क्या मसल आता है इसके बारे में। तो ऊपर से शुरू करते हैं सुपरफिशियल, ऐसा करते करते नीचे जाएंगे डीप में, ठीक है। सुपरफिशियल में क्या क्या आता है, पहला आता है आपका एक्सटेंसर डिजिटोरम ब्रेविस, ठीक है। एक्सटेंसर डिजिटोरम ब्रेविस क्या होता है, ये जो कैल्केनियम हड्डी है, कैल्केनियम हड्डी से इसका ओरिजिन होता है और दो तीन चार, ठीक है, दो तीन चार, ये तीन बोन के जो डिस्टल फैलेंक्स है, डिस्टल फैलेंक्स में जाके जुड़ जाता है, खत्म इसका ओरिजिन इंसर्शन। काम क्या करता है, एक्सटेंसर डिजिटोरम ब्रेविस, इसका मतलब एक्सटेंशन करेगा, तीन जो हड्डी होते हैं तीन उंगलियों को ऊपर की तरफ खींचेगा, ठीक है, एक्सटेंशन, ठीक है, एक्सटेंशन। और फिर आते हैं एक्सटेंसर हेलुसिस ब्रेविस। हेलुसिस मतलब हेलक्स, हेलक्स मतलब ये बड़े उंगली, ठीक है, जो बिग टो हम कहते हैं, मैंने कल बता दिया था मसल पार्ट टेन में। तो एक्सटेंसर हेलुसिस ब्रेविस भी आपका कैल्केनियम बोन से ही ओरिजिन होता है और जाते जाते ये जो प्रॉक्सिमल फैलेंक्स है, मतलब अगर ये मेरा उंगली है तो ये हो गया आपका, ये हो गया, मतलब ऐसा मान लो अगर ये मेरा बिग टू है जिसको हम हेलक्स कहते हैं, तो ये पार्ट है प्रॉक्सिमल फैलेंक्स और ये पार्ट है डिस्टल, क्योंकि ये पार्ट मेरे बॉडी से सबसे दूर है। एनीवे, तो ये सब बात मैंने बहुत पहले भी कर चुका हूँ। तो ये जो प्रॉक्सिमल फैलेंक्स है इसके बेस में जाके जुड़ जाता है एक्सटेंसर हेलुसिस ब्रेविस, ठीक है। इसका काम क्या होता है, इसका काम होता है सिर्फ नाम से ही पता चलता है, ये सिर्फ और सिर्फ ये एक्सटेंशन मतलब ये बिग टो को मतलब हेलक्स को ऊपर की तरफ खींचेगा, ठीक है। और फिर आता है आपका डोर्सल इंटरोसाई ऑफ फुट, मतलब डोर्सल इंटरोसाई मतलब ये जो हमारे हड्डी होती है, ठीक है, मेटाटार्सल बोन, इधर में ऐसे दिखाता हूँ, इधर में एक first second third fourth fifth, ये जो पांच उंगली के लिए पांच मेटाटार्सल बोन होते हैं, इस मेटाटार्सल इस मेटाटार्सल बोन के बीच बीच में बीच बीच में रहता है कुछ मसल जिसको हम कहते हैं डोर्सल इंटरोसाई। डोर्सल मतलब ऊपर ऊपर में रहने वाला, ठीक है, ऊपर में रहने वाला डोर्सल इंटरोसाई, बहुत हल्का पतला छोटा छोटा मसल होता है। तो ये मसल इधर में ही ओरिजिन होता है बीच बीच में, और इंसर्शन कहाँ पर होता है, ये जो प्रॉक्सिमल फैलांक्स है, proximal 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 proximal, ये प्रॉक्सिमल फैलांक्स में जाके इंसर्शन हो जाता है, ठीक है। इसका काम होता है सिर्फ एबडक्शन करना। एबडक्शन मतलब आ, इसको कैसे बताएं, जैसे हमारे हाथों में जो उंगली है इसको हम ऐसा करता है, ठीक है। ऐसा करने में क्या होता है, इधर में जो बोन बोन होते हैं ये भी थोड़ा थोड़ा गैप हो जाता है। अगर मैं ऐसा रखता हूँ तो ये बहुत क्लोज है, ठीक है, बहुत क्लोज होते हैं। जब मैं ऐसा करता हूँ उंगलियों के साथ साथ इसका जो मेटाकार्पल बोन होते हैं ये भी एक दूसरे से दूर चले जाते हैं, ठीक है। तो ऐसा ऐसा हमारे पैर में भी होते हैं। कैसे? जैसे हमारे पैर है, पैरों के जो उंगली, जितने सारे उंगली है सबको एक दूसरे से जितना हो सके उतना फाक करने में, ठीक है। तो ये चीज़ हमारे पैर में बहुत ही कम होती है क्योंकि ये बहुत क्लोज स्पेस है, ठीक है, बहुत ही क्लोज्ड है। फिर आते हैं आपका एबडक्टर हेलोसिस। एबडक्टर हेलोसिस मतलब <clears throat> इस साइड में जो मसल है, कैल्केनियम हड्डी है,
इसका मीडियल प्रोसेस से इसका ओरिजिन हो रहा है, तो मीडियल प्रोसेस ऑफ कैल्केनियम।
इधर से ओरिजिन होता है और सामने के जाते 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 क्या होता है, ये जो हमारा हेलक्स होता है, हेलक्स बोन का जो प्रॉक्सिमल फैलांक्स है, इस प्रॉक्सिमल फैलांक्स के बेस में जाकर जुड़ जाता है, ठीक है। इसका काम क्या होता है, एबडक्शन करना। जैसे मैं ऐसे पोजीशन में हूँ, ऐसा करना, ठीक है। बहुत ही स्लाइट होता है, सात आठ डिग्री का चेंज होता है, मतलब मेरा पैर ऐसा स्ट्रेट है तो ऐसा होता है, ठीक है। बस इधर से इतना, इस साइड से इतना, बस इतना ही होता है, सात आठ डिग्री का होता है एबडक्शन, बहुत ही कम होता है, बहुत ही छोटा होता है। एनीवे, फिर हम बात करते हैं फ्लेक्सर डिजिटरम ब्रेविस। ये जो कैल्केनियम बोन है, ठीक है, अंदर का, अंदर वाला मसल है, तो कैल्केनियम बोन का जो मीडियल प्रोसेस होता है, मीडियल पार्ट नहीं, मीडियल सरफेस नहीं, प्रोसेस। अगर आपको मेरे इस वीडियो को समझने में तकलीफ हो रहा है तो कृपया करके मेरा जो पुराना वाला पैर का वीडियो है, एंकल, पैरों के हड्डी, जितने सारे हड्डी है सबके बारे में मैंने वीडियो बना रखा हूँ, आई बटन में क्लिक करिए, जाके पुराना वीडियो देख लीजिए, ठीक है। तो इंजर्शन होता है आपका, ये जो चार उंगली है, एक दो तीन चार, इसका मिडिल फलांक्स, मतलब ये हो गया आपका ये हो गया आपका proximal phalanx, middle phalanx, distal, proximal middle distal, proximal middle distal, ठीक है। तो ऐसा करते करते जो इस साइड में आता है नीचे की तरफ, proximal sorry middle phalanx, middle phalanx, middle phalanx, middle phalanx, दो नंबर टू से लेके पाँच नंबर टू तक, ठीक है। इधर से इस चारों के चारों हड्डी के मिडिल फलांक्स में जाके जुड़ जाता है इसका टेंडन। इसका काम क्या होता है, फ्लेक्सर डिजिटोरम ब्रेविस, फ्लेक्सर मतलब फ्लेक्शन करेगा ये, ठीक है। मेरा पैर ऐसे नॉर्मल नॉर्मल पोजीशन में है, ये नीचे की तरफ चला गया, ठीक है, फ्लेक्शन। तो अब हम बात करते हैं एबडक्टर डिजिटी मिनिमी। ये क्या होता है, ये जो हमारा प्लांटर एपोन्यूरोसिस है अंदर में, इधर से ओरिजिन होता है और फिफ्थ टू जो होता है, ये पाँच नंबर टू, इसके बेस में जाके मतलब प्रॉक्सिमल फ्लैंक्स में जाके इंजर्शन हो जाता है, ठीक है। इसका काम क्या होता है, काम होता है ये इस फिफ्थ टू को फ्लेक्शन करना खत्म और एबडक्शन करना, ठीक है, एबडक्शन करना और फ्लेक्शन करना, बस इतना ही है और कुछ नहीं। तो अब हम बात करते हैं लुम्ब्रिकल्स मसल्स के बारे में। ये क्या होता है, ये जो फ्लेक्सर डिजिटोरम लॉन्गस होता है, ठीक है, फ्लेक्सर डिजिटोरम लॉन्गस मसल जो इधर में जाके लगता है चारों उंगली में, इसी से ओरिजिन हो रहा है आपका लुम्ब्रिकल्स मसल्स, इधर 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 रहने वाला, ठीक है। तो ये चारों हड्डियों के नीचे रहने वाला होता है आपका लुम्ब्रिकल मसल्स। और इंजर्शन कहाँ पर होता है, इसका <clears throat> इसका इंसर्शन होता है आपका ये जो प्रॉक्सिमल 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 दो तीन चार पाँच टू का जो प्रॉक्सिमल फैलेंक्स होते हैं इसी का मीडियल पार्ट में, ठीक है, ये हो गया लेटरल पार्ट, ये हो गया मीडियल पार्ट, मीडियल पार्ट, इसका भी मीडियल पार्ट, इसका भी मीडियल पार्ट, इसका भी medial part, medial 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 part में जाके लग रहा है आपका ये लुम्ब्रिकल्स मसल्स का टेंडन, ठीक है। क्या होता है अगर हम कहीं फ्लैट जगह में खड़े रहते हैं, ठीक है, समान जगह में खड़े रहते हैं या फिर कहीं पे बैठ के पैर को ज़मीन पे रखते हुए हमारे ये जो उंगलियां है, उंगलियों को ऐसे उठाता हूँ, एक्सटेंशन, ठीक है, एक्सटेंशन ऊपर की तरफ उठाता हूँ, तो चार पाँच मिनट तक या दस पंद्रह मिनट तक इस एक्सटेंशन मूड को मेंटेन मतलब बजाय रखने का काम करता है ये लुम्ब्रिकल्स मसल्स, ठीक है। मतलब अगर ऐसे पोजीशन में मैं खड़ा हूँ, दोनों सब कुछ उंगली को ऊपर के उठाते हुए मैं ऐसे चल सकता हूँ पाँच मिनट दस मिनट। अगर कोई ज़्यादा प्रैक्टिस करता है तो वो लोग आधा घंटा ऐसा भी चल सकते हैं, कोई बात नहीं, तो ऐसा होता है, ठीक है। तो एक्सटेंशन करने के बाद इसको मेंटेन जो करना पड़ता है, ये काम करता है आपका लुम्ब्रिकल्स मसल्स, ठीक है। तो अब हम बात करते हैं फ्लेक्सर हेलुसिस ब्रेविस मसल के बारे में। ये मसल क्या होता है, ये जो हमारे पैर में क्यूनिफॉर्म बोन होते हैं, ठीक है, इधर में रहने वाला क्यूनिफॉर्म बोन से एक पार्ट ओरिजिन होता है। दूसरा पार्ट क्या होता है, ये जो कैल्केनियो क्यूबॉइड लिगामेंट है, अब कैल्केनियो क्यूबॉइड लिगामेंट और पैर में एंकल पार्ट में जितने सारे टार्सल बोन्स का जॉइंट होते हैं, ये सब मैंने पुराने वीडियो में बात कर चुका हूँ, अगर चाहे तो आप देख सकते हो आई बटन में क्लिक करके। तो ये जो कैल्केनियो क्यूबॉइड लिगामेंट है, इधर से एक पार्ट और क्यूनिफॉर्म बोन से एक पार्ट ओरिजिन होता है। दोनों पार्ट क्या होता है, ये जो हमारा मेटाटार्सोफेलेंजियल जॉइंट है, ठीक है, ए, मतलब मेटाटार्सल और टार्सल बोन का जो एक जॉइंट होता है, इस जॉइंट में क्या होता है, दो सेसामॉइड बोन आके रहते हैं, ठीक है। सेसामॉइड बोन के बारे में मैं स्पेशल बोन चैप्टर में बात कर चुका हूँ, आप देख सकते हो। तो ये सेसामॉइड बोन क्या होता है, मीडियल पार्ट में एक रहता है, लेटरल पार्ट में एक रहता है, ठीक है। First metatarsal, first metatarsophalangeal joint, ठीक है, ये हेलक्स का जो फर्स्ट मेटाटार्सोफेलेंजियल जॉइंट होता है, इसके, इसके नीचे मीडियल पार्ट में एक सेसामॉइड, लेटरल पार्ट में एक और सेसामॉइड बोन रहते हैं। अब जो पार्ट यूनिफॉर्म बोन से ओरिजिन होता है वो मीडियल के साथ जुड़ जाता है, और जो पार्ट कैल्केनियो क्यूबॉइड लिगामेंट से ओरिजिन हो रहा था वो पार्ट लेटरल सेसामॉइड बोन के साथ जुड़ जाता है, ठीक है। इसका ओरिजिन इंजर्शन ऐसा हो गया। अब इसका फंक्शन क्या है, फ्लेक्सर हेलुसिस ब्रेविस, नाम से ही पता चलता है, ये हेलक्स को नीचे की तरफ गिरा देगा, ठीक है, फ्लेक्शन खत्म। ओ अब हम बात करते हैं एडक्टर हेलुसिस। एडक्टर हेलुसिस क्या होता है, ये जो हमारे पैर में रहते हैं मेटाटार्सल बोन, ठीक है, मेटाटार्सल बोन का जो प्रॉक्सिमल एंड होता है, मतलब ये मैं आपको बाहर की तरफ दिखा रहा हूँ, एक्चुअली ये अंदर की तरफ होता है, इधर से ओरिजिन होता है आपका ऑब्लिक पार्ट, ठीक है, ऑब्लिक पार्ट ऐसे जाते हैं। और जितने सारे मेटाटार्सोफेलेंजियल जॉइंट है, मतलब दो नंबर, तीन नंबर, चार नंबर का जो मेटाटार्सोफेलेंजियल जॉइंट है, इधर से ओरिजिन हो रहा है आपका ट्रांसवर्स पार्ट, ठीक है। एडक्टर हेलुसिस मसल का दो पार्ट, एक ऑब्लिक पार्ट और एक ट्रांसवर्स पार्ट, दोनों पार्ट आके कहाँ पर जुड़ता है, ये जो प्रॉक्सिमल फैलेंक्स है हेलक्स का, ये तो हेलक्स है ना, तो ये हेलक्स का जो प्रॉक्सिमल फैलेंक्स है इसका लेटरल साइड में, ठीक है, मतलब ये हो गया मीडियल पार्ट क्योंकि ये मेरा सेंट्रल एक्सिस की तरफ आ रहा है, और ये हो गया लेटरल पार्ट क्योंकि ये मेरा सेंट्रल एक्सिस से दूर जा रहा है, तो इधर में जाके जुड़ रहा है, इंजेक्शन हो रहा है, ठीक है। और कुछ कुछ फाइबर आपका ये जो सेसामॉइड बोन होते हैं इसके नीचे इधर में जाके जुड़ रहा है। अब इसका नाम से ही पता चलता है एडक्टर हेलुसिस, मतलब एडक्शन करेगा। अब हम बात करते हैं फ्लेक्सर डिजिटी मिनिमी ब्रेविस। ये मसल क्या होता है, ये मसल, ये जो पाँच नंबर मेटाटार्सल बोन है इधर से ओरिजिन हो रहा है और सामने की तरफ बढ़ते बढ़ते ये जो प्रॉक्सिमल फैलेंक्स है फिफ्थ टू का प्रॉक्सिमल फैलेंक्स के बेस में जाके जुड़ जाता है। अब इसका काम क्या होता है, इसका काम होता है एक्सटेंशन, ठीक है, ये फिफ्थ टू को भी ऊपर की तरफ उठाना, ठीक है, एक्सटेंशन और adduction, extension adduction, extension adduction, ठीक है। और लास्ट में आते हैं आपका प्लांटर इंटरोसाई। प्लांटर इंटरोसाई क्या होता है, ये जो मैंने थोड़ी देर पहले बोला था डोर्सल इंटरोसाई ऊपर में रहते हैं, वैसे ही एकदम लास्ट सरफेस में रहते हैं आपका प्लांटर इंटरोसाई। ये क्या होता है, ये जो मेटाटार्सल बोन होते हैं तीन नंबर से लेके तीन नंबर से लेके पाँच नंबर तक, तीन चार पाँच, ये तीनों जो तीनों हड्डी का जो मेटाटार्सल पार्ट होता है, मेटाटार्सल हड्डी से इसका ओरिजिन होता है और ख़त्म होता है कहाँ पर, ख़त्म होता है आपका ये जो मेटाटार्सोफेलेंजियल जॉइंट होता है, इसका metatarsophalangeal joint, metatarsophalangeal joint, metatarsophalangeal joint, तीन नंबर, चार नंबर, पाँच नंबर का जो मेटाटार्सोफेलेंजियल जॉइंट होता है इसी में जाके इसका इंजेक्शन हो जाता है, मतलब इधर से ओरिजिन हुआ इधर ही ख़त्म, यहाँ से यहाँ तक। अब इसका मसल का काम क्या है, ये मसल क्या करता है, जो तीन, जो तीन नंबर, चार नंबर, पाँच नंबर मसल एबडक्शन हो रहा है, ठीक है, एबडक्शन हो रहा है, इस एबडक्शन को सपोर्ट करता है कुछ टाइम के लिए बस। इधर में एक मीडियल आर्च होता है, ठीक है, मीडियल आर्च में बाद में बात करूंगा स्पेशल टॉपिक में अंदर, ये मीडियल आर्च को भी थोड़ा थोड़ा सपोर्ट करता है। तो मसल पार्ट 11 मैं इधर ही ख़त्म कर रहा हूँ, इसमें ज़्यादा कुछ है नहीं। तो अगर आपको पसंद आता है मेरा वीडियो और समझ में कुछ आता है तो लाइक करो, शेयर करो, सब्सक्राइब करो बेल आइकन के साथ, और फिर मिलते हैं हम कुछ और टॉपिक लेके। तब तक के लिए बाय।